गुण मॉनिंग बच्चो आज हम आपको इंगलिस क्लास फॉर्थ की चैप्टर नमबर थर्टीन के बारे में डिस्केशन करेंगे बच्चो पिछली क्लासों में आपने चैप्टर ट्वैल तग अपना सारा वर्क कम्प्रीट कर लिया होगा बच्चो आज का जो चैप्टर है इसका टाइटिल है अरुन एज अन्वैल अरुन अस्वस्थ है अरुन मॉम मॉम अरुन कहता है मॉम मॉम आइम नॉट फीलिंग वैल मैं अपने आपको अच्छा महसूस नहीं कर पा रहा हूँ आइम हैविंग वाटरी नोज तो मेरे क्या हो रहा है नाक से पानी जा रहा है एंड हैडिक और सिर्दर्द भी है मदर कम हीर इधर आओ एंड सिट ओन ए चेयर और कुर्सी पर बैठ जाओ आई विल बिरिंग थर्मामीटर मैं थर्मामीटर लाती हूँ मॉम आई हैव शॉर्ड थ्रॉट्ट और मेरा गला भी खटा हु रहा है मदर वेट पॉर तो मिनिट दो मिनिट इंति जार करो तेक आऊट थर्मामीटर थर्मामीटर लो यह वाट नकालते हूँ एंड चेक दा थर्मामीटर और अनोने थर्मामीटर से जांच की mother you have a high fever तुमको बहुत तेज भुखार है I am going to take you to the doctor मैं तुमको डॉक्टर के पास ले जाती हूँ अरुन no no mom नहीं नहीं ma I don't want to go to the doctor मैं डॉक्टर के पास जाना नहीं चाहता why mother कहती है why he will give me an injection वह मुझको एक injection देगा and many bitter medicine और कई कड़वी दवाईया to eat खाने के लिए I am afraid of all this मैं इन सभी से डरता हूँ mother अरुन injection will make you well quickly injection तुमको जल्दी अच्छा कर देगा अरुन starts crying रोना शुरू की आसने my throat मेरा गला इस शौर खटा है I am very weak मैं बहुत कमजोर हूँ and I am going to die मैं मरने जा रहा हूँ mom please please किर्पया किर्पया I don't want to go मैं जाना नहीं चाहता mother don't be silly मूर्ख मत बनो अरुन you are not going to die तुम मरने नहीं जा रहे तो बच्छो आप ने ये chapter पड़ा इसका first page page number 87 अगली क्लास में हम next page के बारे में आप से discussion करेंगे तब तक के लिए good bye have a nice day बच्छो